ऐसा पहली बार देखा गया है कि पुतिन जंग में आपक हो बैठे हैं भयांकर गुस्से में पुतिन ने यूकरेन पर आरोप लगाया है कि यूकरेन ने रूस के खिलाफ परमानू जंग ठेड़ दी है पुतिन का साफ आरोप है कि यूक्रेन के कुसर्क में यूक्रेनी सेना ने उसके परमानु सैंत्र में धमाका करने की कोशिश की है पुतिन नी यहां तक साफ कर दिया है कि रूस अब चुन-चुन कर उन देशों को निशाना बनाएगा जो रूस को मिटाने का ख्वाब देख रहे हैं कुर्स्क में परमानु टार्गेट आधीरात पुतिन का बदला जब जैलेंस की दावा कर रहे थे कि लगभग तीन साल की जंग में यूकरेन ने रूस के छे लाक से ज़्यादा सैनिकों को मार डाला है उस वक्ट भी पुतिन को गुस्सा नहीं आया जब यूकरेन ने दावा किया कि उसने रूस के कुर्सक इलाके में लगभग तेरा सो वर्ग किलोमेटर इलाके पर कबजा कर लिया है तब भी पुतिन ने यूकरेन के दावों की परभा नहीं की जब जेलेंस्की ने एलान किया कि उनकी सेना रूस पर अमेरिकी वमों से हमला कर रही है और जल्द ही मौसकों को टार्गेट करेगी तब भी पुतिन ने रत्तिवर परवार ही की लेकिन 22 अगस्त की आधिरात को रूस के कुर्स्क में यूकरेनी सेना ने कुछ ऐसा किया है कि राश्ट्रपती पुतिन ने आधिरात में ही दुनिया के सभी सुपर पावर देशों को धमकिती है कि अगर रूस को परमानु जंग से खत्म करने की कोशिश करोगे तो ऐसे हर देश को रूस धरती से मिटा देगा जलन्सकी का परमानु मिशन भैंकर गुस्से में पुतिन लगता है 900 से ज्यादा दिन की जंग के बाद रूस यूकरेन जंग अब परमानु युद्ध के बेहत करीब पहुँच चुकी है हम आपको पूरी ख़वर फुल डीटेल के साथ बताएंगे कि क्यों रूस अब एटमी युद्ध करने के लिए मजबूर होने जा रहा है लेकिन उससे पहले एनिमेशन के जरीए ये देख लीजिए कि 20 और 22 अगस की रात यूकरेन की स्पेशल फोर्स ने कुर्सक में मौझूद रूस के परमानू उर्जा सेयंत्र को धमाके से उड़ाने के लिए क्या किया है राश्ट्रपती पुतिन ने यूकरेन पर बहुत बड़ी परमानू साजिश का आरोप लगाया है खबर के मताबिक रूस के कुर्सक में परमानू उर्जा स्टेशन को यूकरेन ने उड़ाने की कोशिश की है ताकि रूस का कुर्सक इलाका परमानू धमाके में तबाह हो जाए जो अपुष्ट खबरे आ रही है उसके मताबिक यूक्रेन की स्पेशल फोर्स ने कंधे पर रखकर दागी जाने वाली मिसाइल और ड्रोन से हमला करने की कोशिश की है रूस का दावा है कि कुर्सक परमाणू उर्जा संयंत्र को धमाके से उड़ाने की कोशिश की गई है दावा यहां तक किया गया है कि कुर्सक परमाणू उर्जा संयंत्र को आधी रात टार्गेट किया गया था लेकिन रूस के खुपिया एजेंट और सैनिको ने इस हमले को पूरी तरह से नाकाम कर दिया है दावा तो यहां तक किया गया है कि अगर यूकरेन के मिसाइल और ड्रोन कुर्सक परमानु उर्जा संयंत्र में दमाका कर देते तो रूस का कुर्सक इलाका पूरी तरह से भस्म हो जाता। यूकरेन की इस परमानु साजिश के बाद पुतिन भेंकर गुत्से में आ गये राश्टपती पुतिन ने अंतराश्टिय परमानू उर्जा एजनसी को लिखित में और सबुतों के साथ जानकारी दी है कि यूकरेणी सेना ने कुर्सक परमानू उर्जा संयंतर को निशाना बनाने की कोशिश की है पुतिन ने टेलिविजन पर कहा कि दुश्मन ने रात में परमानू उर्जा संयंतर पर हमला करने की कोशिश की अंतराष्टिय पर्माणू उर्जा अजेंसी को सूचित कर दिया गया है अभी तक कुर्स्क पर्माणू उर्जा संयंतर से 35 किलोमेटर दूर जंग हो रही थी लेकिन अब कुर्स्क पर्माणू संयंतर पर हमला करने की कोशिश की गई है पुदीन का दावा है कि कुर्सक परमाणू उर्जा संयंत्र के अंदर यूक्रेन के ड्रोन के कई टुकड़े मिले हैं जने रूसी सेना ने मार गिराया है अंतराश्ट्य पर्मानों उर्जा अजिंसी के महानेदेशक राफेल मारियानों ग्रासी के मताबिक कीव की सेना द्वारा किये गए आक्रमन के बाद कुर्स्क पर्मानों उर्जा सैंयंत्र, रूस और यूकरेन के बीच युद्ध की अग्रेम बंक्ती में आ गया है यूक्राइन के तोप खाने की रेंज में एटमी से येंटर आ चुका है और अब यूक्राइन उसे टार्गेट कर रहा है नाशे अबरोनी ऑपराइजी ना दोनेश्चीन, हार्किवश्चीन, ना पीवड़ी उक्राइन, नाशे जवील्निन वीड रोसी फ्लोत चोर्नों मोर्या, नाशा उपराइजी व कुर्द्थ की अबलस्ती ता मैजे व्जे शोदेनी उदारे पो रोसी वीज़ को आप येक्त साजिश के बाद से अन्दादुन्द हवाई हमले करने शुरू कर दिये हैं। यूक्रेनी सेना कुर्स में फस चुकी है और रोसी सेना चारो तरफ से उसे घेर कर मार रही है। इसलिए यूक्रेनी सेना ने कुर्सक एटमी संयंत्र को टार्गेट बनाया ताकि रोस को डराया जा सके। लेकिन हकीकत में पुतीन ने यूक्रेन के साथ-साथ 32 नेटो दावा किया जा रहा है कि रूस नेटों के 32 देशों से एटमी जंग कर सकता है। हम आपको एनिमेशन के जरीय दिखाते हैं पुतीन की एटमी जंग का सबसे पहले शिकार कौन-कौन हो सकता है। कुछ रिपोर्ट के मताबिक पुतीन के रूस ने टैंकों के 32 देशों को एटमी जंग की आखरी धमकी दी है। दावा किया जा रहा है कि यूकरेन के चक्कर में तीसरा विश्यूद होने जा रहा है जिसमें घातक परमानू हत्यारों का जम कर इस्तमाल होगा। रिपोर्ट के मताबिक 72 मिनट तक परमानू जंग हो सकती है जिसमें 5000 से जादा परमानू वम इस्तमाल हो सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो यकीन मानिये पूरा यूरोप और अमेरिका भस्म हो सकता है। पुतीन के परमानू हमलों का पहला शिकार अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटेन, पोलेंड हो सकते हैं। अगर ऐसा हुआ, तो पूरा वार गेम दुनिया का विनाश कर देगा। अगर का वारे का विनाश का बिता, का वरी रगता है। पुतीन की पर्मानु जंग की तयारी का आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि रूस ने पहले चरण में पर्मानु जंग में सक्षम, किंजल और इसकंदर मिसाईलों से अभ्यास शुरू कर दिया है रूसी सेना दक्षिनी सेनने जिले में परमानु जंग की तयारी कर चुकी है यही बजा है कि अब उस दावे की दहशत पूरी दुनिया पर छाने लगी है जिसमें दावा किया गया है कि तीसरे विश्विद्द की 72 मिनट की परमानु जंग बहुत भारी पढ़ने जा रही है जराइस एनिमेशन से एटमी जंग को समझने की कोशिश कीजिए रूस के लिए जासूसी करने वाले एक जर्मन सेन्य अधिकारी ने कहा है कि रूस की परमानु हमला करने की तैयारी पूरी हो चुकी है रूस के राष्ट्रपती बलादिमिर पुतिन कभी भी हाइपरसोनिक मिसाइलों से परमानु हमले का आदेश जारी कर सकते हैं आशंका जताई गई है कि अगर परमानु युद छिड़ा तो 72 मिनट के अंदर धर्दी पर 5000 परमानु विसफोर्ट होंगे और अकल पनिय बिनाश होगा नुकलियर वार, असिनेरियो, बुक के मताबिक इन धमाकों में 300 करोड से जादा लोगों की मौत हो जाएगी पुतीन का साफ कहना है यूक्रेन जंग अब रूस के वजूद से जुड़ चुकी है जिसके चलते अब रूस परमानु जंग करने को मजबूर हो जाएगा इधर जो हालात रूस से सटे परमानु जंग जाएगा पॉलेंड के अंदर चल रहे हैं वो चीक-चीक कर गवाही दे रहे हैं कि अब अमेरिका ब्रिटेन जैसे 32 नेटो देश यूक्रेन को बचाने के लिए रूस पर सीधा परमानु हमला कर सकते हैं यूक्रेन के प्रधार मंतरी डेनिस शामिहाल ने तो यहां तक कह दिया है कि अगर यूक्रेन रूस से जंग हारता है तो दुनिया तीसरे विश्युद में भस्मो जाएगी पुतीन की आखरी जंग 32 मिनट 300 करोड मौत बाततर मिनट में धरती ध्वन्स कैसे हो सकती है यह समझिए रूस की मिसाइल फाइर होते ही 25 मिनट में न्यू यूक्र पहुँच जाएगी न्यूक मैप के अनुवान के मताबिक इससे पहले हमले में ही 16 लाख लोगों की मौत हो जाएगी और 30 लाख लोग घाल हो जाएगे इसके बाद 25 से 50 मिनट में धरती पर परमाणू यूद शुरू हो जाएगा यूरोप पर रूस के हमले शुरू हो जाएगे यूस और फ्रांस मिलकर रूस पर परमाणू हमले शुरू कर देंगे यूएस और ब्रिटेन मिलकर चीन पर परमाणू हमले कर देंगे और चीन भी पलट बार करेगा रूसी गड़मंदन का देश नौथ कोरिया भी यूएस यूरोप पर हमले शुरू कर देगा पचास से लेकर 72 मिनट तक महा बिनाश होगा यानि इन 22 मिनटों में धरती पर 5000 परमानू धमाकों का अनुमान जताया जा रहा है नूकलियर वार, असिनेरियो, बुक के मताबिक इन धमाकों में 300 करोड से जादा लोगों की मौत हो जाएगी नूकलियर वार, असिनेरियो किताब में अनुमान लगाया गया है कि 100 साल तक विनाश का चक्र चलता रहेगा हैरानी की बात तो ये है कि पिये मोदी जलेंस्की से मिलकर युद्ध को रुकवाने की कोशिश में लगे हैं लेकिन यूक्रेन की एटमी साजिश ने पुतीन को भेंकर गुस्ता दिला दिया है अब देखना होगा कि आने वाले दिनों में रुस यूक्रेन से कुर्सक परमानू उर्जा संयंत्र का बदला कैसे लेता है